नमस्कार दोस्तों, welcome back to your own channel the investment Guruji. आज के इस वीडियो में हम लोग दो ऐसे स्टॉक के बारे में बात करने वाले हैं जो आने वाले सालों में अच्छा रिटर्न दे सकता है। अगर हम लोग करंट लेवल की बात की जाए तो करंट लेवल भी एक बहुत ही बेहतरीन लेवल है जहां पे हम लोग इस स्टॉक में एंट्री कर सकते हैं और कम से कम दो साल के लिए अगर हम लोग इन स्टॉक के बारे में सोचें तो यहाँ से ये स्टॉक बहुत ही अच्छा रिटर्न दे सकता है। दोस्तों मेजरली हम लोग बात करेंगे लॉजिक से रिलेटेड, क्यों क्यों ये स्टॉक लग रहा है, क्योंकि दो मिनट में मैं आपको दोनों स्टॉक के नाम बता दूंगा और वीडियो खत्म कर दूंगा। लेकिन इससे इंपॉर्टेंट बात है कि हमें लॉजिक समझना है, इस तरह का लॉजिक हमें दूसरे भी चीज़ों में अप्लाई करना है ताकि फ्यूचर में आप खुद का एनालिसिस खुद कर सको और आने वाले दिनों में आप इस तरह का जो है लॉजिक इंप्लीमेंट कर सकते हो। इसी के साथ टेक्निकल एनालिसिस का मिक्सचर करके एक बेस्ट यहाँ पे कॉम्बिनेशन आप लेके आ सकते हो। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग इन दोनों स्टॉक के technical as well as fundamental analysis के बारे में बात करेंगे, दोनों स्टॉक की जानकारी डिटेल में देखेंगे। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने the investment Guru channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, इसके साथ बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूलें ताकि हमारे हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करता है इंपॉर्टेंट न्यूज़ के साथ। ये न्यूज़ अभी की नहीं है, लेकिन अगर हम लोग बात करें तो इंडिया ने जो है 101 की मिलिट्री आइटम इक्विपमेंट में यहाँ पे जो है इंपोर्ट पे बैन लगा दिया है और ये सब मेजर डिसीजन यहाँ पे लिए गया है सेल्फ रिलायंट इंडिया, आत्मनिर्भर भारत के लिए। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो ये जो है किक ऑफ होगा दिसंबर 2020 के एंड तक और यहाँ पे दिसंबर 2025 यानी कि अगले पाँच सालों के आसपास यहाँ पे जो है पूरे के पूरा यहाँ पे जो है स्टॉप होगा इंपोर्ट ये 101 मिलिट्री आइटम, जिसके वजह से जो भी मिलिट्री इक्विपमेंट इंडिया की कंपनियां बनाती है उसको सीधा सीधा फायदा होगा। और इंपॉर्टेंट बात करें तो यहाँ पे जो दो हम लोग स्टॉक डिस्कस कर रहे हैं वो इसी सेक्टर से बिलोंग करता है। और दूसरी बात यह है कि अभी ये स्टॉक दोनों गिर के अभी एक अच्छा खासा कॉन्सोलिडेशन लेवल पे चल रहा है और यहाँ से गिरने की संभावना कम है और ऊपर जाने की संभावना ज़्यादा है। जैसे मैंने स्टार्टिंग में वीडियो में कहा कि दो साल का अगर हमला कम से कम नजरिया होगा तो यहाँ से एक one of the best choice हो सकता है, वन ऑफ द बेस्ट यहाँ पे एंट्री पॉइंट करंट लेवल पे हम लोग एंट्री कर सकते हैं। चलिए दोस्तों पहले स्टॉक की बात करते हैं जिसका नाम है HAL Hindustan Aeronautics Limited. दोस्तों कंपनी की बात करें तो मार्केट कैप है 28,150 करोड़ के आसपास का। करंट मार्केट प्राइस की बात करें तो आठ सौ चालीस रुपए के आसपास करंट मार्केट प्राइस चल रही है। पी की बात करें तो इलेवन पे चल रहा है। इंडस्ट्री पी की बात करें तो सेवनटीन पे चल रहा है। तो इंडस्ट्री पी से करंट लेवल पे सस्ते दाम पे हमें काम करनी कामकाज करते हुए देखने को मिल रही है। रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो 22.03% का रिटर्न ऑन इक्विटी है। अगर हम लोग सेल्स ग्रोथ की बात करें तो 6.10% है। डिविडेंड की बात करें तो 3.95% का डिविडेंड यील्ड है। अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो प्री कोविड लेवल निकल के आता है चौदह सौ रुपये के आसपास। अगर हम लोग कोविड के लेवल की बात करें ड्यूरिंग द कोविड तो यहाँ पे चार सौ जो है पचास रुपये के आसपास स्टॉक में गिरावट हुई थी। और अगर हम लोग करंट लेवल पे बात करें तो करंट लेवल से अच्छा खासा यहाँ पे हम लोग रिकवरी भी लेवल लेवल से देख सकते हैं स्टॉक में। फेस वैल्यू की बात करें तो यहाँ पे कोई भी फेस वैल्यू अब तक दस ही है, स्प्लिट नहीं दिया गया है। डेप्थ की बात करें तो 5700 करोड़ का डेप्थ है। रिजर्व की बात करें तो रिजर्व अच्छा खासा है कंपनी के पास 12,900 करोड़ का। प्रमोटर का कोई भी शेयर आज के डेट में गिरवी नहीं है।
चलिए दोस्तों करते हैं स्टॉक का टेक्निकल चार्ट एनालिसिस। अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो हर एक कैंडल एक दिन को यहाँ पे रिप्रेजेंट कर रहा है। जब ये न्यूज़ आई थी अराउंड अगस्त के आसपास तो उसके बाद स्टॉक में बहुत भयंकर तेज़ी देखी गई थी और स्टॉक नौ सौ रुपये से चौदह सौ रुपये के आसपास कंसिस्टेंटली गया था तीन वीक में, यानी कि विद इन तीन वीक स्टॉक ने जो है फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा रिटर्न दे दिया था। इसके बाद यहाँ पे थोड़ी सी हल्की थी स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग देखी गई, लेकिन मेजर यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो बहुत बड़ा गैप डाउन ओपन हुआ था। द रीजन इज़ यहाँ पे जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसका जो है कंपनी का कुछ स्टेक खुद का बेचा था, तो जिसके कारण यहाँ पे इतनी बड़ी जो है गैप डाउन देखी गई थी। दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो उसके बाद स्टॉक कंसिस्टेंटली गिर रहा था। स्पेसिफिकली अगर हम लोग करंट लेवल की बात करें तो करंट लेवल पे कंसोलिडेशन जोन में स्टॉक जो है आने की कोशिश कर रहा है। एज वेल एज अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो इसका पहले का जो सपोर्ट है जो इसने मल्टीपल टाइम्स यहाँ पे टेस्ट किया था इस लेवल पे, तो उसी लेवल के आसपास स्टॉक आ चुका है। तो ये एक बहुत ही अच्छा एंट्री पॉइंट है करंट लेवल पे एक्यूमुलेट करने के लिए। एज वेल एज जिस हिसाब से 2025 के आसपास तक इंडिया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो है यहाँ पे टारगेट है कि सेल्फ रिलायंट करेंगे मिलिट्री इक्विपमेंट के लिए, इंडिया जो है खुद के इक्विपमेंट खुद डेवलप करेगा, तो उसके वो पूरी जो है प्लान उसके तहत ऐसी कंपनी को, इस कंपनी को बहुत ही बड़ा जो है फ़ायदा होने वाला है। तो करंट लेवल पे जिस हिसाब से स्टॉक इसके सपोर्ट लेवल के आसपास आ चुका है, इसने मल्टीपल टाइम इस सपोर्ट को नहीं तोड़ा है। यहाँ से हम लोग अच्छी खासी करंट लेवल से अगर हम लोग यहाँ पे थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में ऐड करें तो यहाँ से हम लोग अगले दो साल के अंदर अच्छा खासा यहाँ से जो है रिटर्न एक्सपेक्ट कर सकते हैं स्टॉक में। दोस्तों अगर हम लोग एंट्री पॉइंट की बात करें तो ये करंट एंट्री पॉइंट भी अच्छा पॉइंट है, लेकिन आप करंट लेवल पर जो है आठ आठ सौ से लेकर 825 के लेवल पे आप एंट्री कर सकते हो। लेकिन अगर आप रुकना चाहते हो, अगर आप कंजर्वेटिव निवेशक हो तो उनके लिए भी मैं लेवल बता देता हूँ, सात सौ रुपये से लेकर 730 का उनके लिए जोन है। अगर इस जोन में अंदर आता है स्टॉक तो वहाँ से भी जो है आप एंट्री कर सकते हो। चलिए दोस्तों बात करते हैं दूसरे स्टॉक की जिसका नाम है भारत डायनेमिक्स लिमिटेड। ये कंपनी की बात करें तो ये भी कंपनी जो है डिफेंस इक्विपमेंट बनाती है। दोस्तों कंपनी का मार्केट कैप देखें तो 5800 करोड़ के आसपास का कंपनी का मार्केट कैप है। करंट प्राइस की बात करें तो तीन सौ अठारह पे चल रही है। स्टॉक पी की बात करें तो अराउंड पंद्रह रुपए के आसपास चल रहा है। इंडस्ट्री पी की बात करें तो सत्रह पे चल रहा है। तो ये भी कंपनी हमें जो है इंडस्ट्री पी से कम दाम पे जो है कामकाज करते हुए देखने को मिल रही है। रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो 21 परसेंट का रिटर्न ऑन इक्विटी है। डिविडेंड यील्ड की बात करें तो 2.76 परसेंट है। सेल्स ग्रोथ की बात करें तो यहाँ पे निगेटिव सेल्स ग्रोथ यहाँ पे दिख रही है। फेस वैल्यू की बात करें तो दसवें फेस वैल्यू चल रही है। डेप्थ की बात करें तो यहाँ पे डेप्थ सिर्फ चौदह करोड़ के आसपास है। रिजर्व की बात करें तो 2400 करोड़ का रिजर्व है। तो अगर हम लोग मार्केट कैप देखें और रिजर्व की बात करें तो वहाँ से अगर डेप्थ को कंपेयर करें तो ये कंपनी जो है वर्चुअली डेप्थ फ्री लग रही है। दोस्तों अगर हम लोग प्रमोटर का कोई शेयर प्लेज है नहीं वो देखें तो आज की डेट तक स्टॉक का जो है प्रमोटर का कोई भी शेयर करंटली प्लेज नहीं है। दोस्तों चलिए करते हैं बीडीएल का टेक्निकल चार्ट एनालिसिस। जिस हिसाब से ओवरऑल सेक्टर में तेजी आई थी तो उस हिसाब से इस स्टॉक में भी तेजी आई थी। रिसेंट हाई देखें स्टॉक का तो वो निकल के आ रहा है अराउंड चार सौ साठ रुपए के आसपास। और जिस हिसाब से जिस तरह से हमने HAL का पैटर्न एनालिसिस किया पिछले कुछ तीन दो तीन वीक का, तो उसी तरह का चार्ट पैटर्न हम लोग इस स्टॉक में भी देख सकते हैं। करंट लेवल की बात करो तो करंट लेवल पे ये स्टॉक जो है एक्यूमुलेट हो रहा है, सपोर्ट ले रहा है इसका तीन सौ दस रुपये के आसपास। तो अगर आपको इस स्टॉक में एंट्री करनी होगी तो दो सौ रुपए से लेकर तीन सौ दस रुपये का एक बहुत ही अच्छा एंट्री पॉइंट हो सकता है। अगर आपका यहाँ पे कम से कम दो साल का एंट्री पॉइंट व्यू पॉइंट रहा तो ये स्टॉक करंट लेवल से भी अच्छा रिटर्न दे सकता है। लेकिन अगर आप कंजर्वेटिव निवेशक हो, अगर आप रुकना चाहते हो तो आपको दो सौ चालीस रुपये से लेकर दो सौ साठ रुपये के आसपास अगर स्टॉक आता है इस लेवल के आसपास तो आप रुक सकते हो, वेट कर सकते हो। अगर ये लेवल पे आता है स्टॉक तो यहाँ से भी अच्छा एंट्री पॉइंट हो सकता है। तो दोस्तों ये थे दोनों स्टॉक के एनालिसिस। डेफिनेटली आप आपका खुद का एनालिसिस जरूर कीजिए और उसके बाद ही इन दोनों स्टॉक में एंट्री एग्जिट के बारे में सोचिए। तो दोस्तों that's all for this video, thanks for watching this video. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। Also the investment Guruji channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.